नमस्ते, हेलो फ्रेंड्स, मैं Shalini Chapoorash art and crafts में आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। दोस्तों, आज हम लोग embroidery की नेक्स्ट स्टिच सीखेंगे, वो है सैटिन स्टिच। दोस्तों, आपको मालूम ही है कि मेरे इस चैनल पे आपको हर चीज का full course मिलेगा। मतलब embroidery की मैं आपको एक एक करके सारी स्टिचेस सिखाऊंगी। इससे पहले भी हमने macrame, tatting, crochet, इन सब की सारी स्टिचेस या नॉट्स सीखी हैं और आगे भी मैं आपको जो भी सिखाऊंगी सबके full course सिखाऊंगी, तो आप मेरा ये चैनल देखते रहें। आज हम सैटिन स्टिच सीखेंगे, चलिए शुरू करते हैं। देखिए दोस्तों, सैटिन स्टिच को हम अलग अलग 3-4 तरह से बना सकते हैं। एक्चुअली बनाने के ढंग में बहुत ज्यादा अंतर नहीं है, थोड़ा थोड़ा ही अंतर है। इसमें हमने बिल्कुल स्ट्रेट थ्रेड लिया है और इसमें डायगोनल बनाई है और ये ग्रीन लीफ में एक सेंटर लाइन ड्रॉ करके दोनों साइड बाहर की तरफ डायगोनल बनाई है। ये आप जो पैटर्न बना रहे हैं उस हिसाब से डिसाइड कर सकते हैं कि आपको किस डायरेक्शन में या किस ढंग से इसको यूज करना है। इसके अलावा इसे हम आड़ा भी बना सकते हैं, लेकिन वो इतनी सुंदर नहीं लगती। अब सबसे पहले हम इसमें स्ट्रेट लाइन से स्टार्ट करेंगे। सबसे पहले ऊपर की तरफ बिल्कुल इसके पॉइंट से निडल को बाहर निकालेंगे और नीचे की तरफ इसके सेंटर से निडल को वापस नीचे ले जाएंगे। इसमें ये चीज ध्यान रखिएगा कि ये धागा एकदम स्ट्रेट रहे, तिरछा ना हो। अब फिर ऊपर की तरफ से निडल को बाहर निकालेंगे और नीचे की तरफ इस थ्रेड के पास फिर से नीचे ले जाएंगे। बस आपको एक चीज ध्यान रखनी है कि ऊपर आपकी निडल हमेशा लाइन पे ही बाहर निकले और थ्रेड के बीच में गैप ना बचे। इसी तरह ये साइड कंप्लीट कर लेंगे। और दोस्तों, नीचे की तरफ से भी सेंटर वाले पोर्शन में जगह खत्म हो जाएगी, तो यहाँ से भी हम धीरे धीरे लाइन पे ऊपर की तरफ बढ़ते जाएंगे। देखिए दोस्तों, यहाँ पे थोड़ी सी जगह और बची है, तो यहाँ पे एक छोटा टाका और बनाएंगे। देखिए इधर प्रॉपर लीफ की गोलाई आ गई। अब हम दूसरी साइड इस थ्रेड के बिल्कुल पास से लाइन पे फिर से निडल को बाहर निकालेंगे और बिल्कुल उसी तरह अब इस साइड से बना लेंगे। और दोस्तों, अगर कभी गलती से निडल थोड़ा सा दूर निकल आती है या गैप बीच में रह जाता है, तो आप धागे को बिल्कुल स्ट्रेट ही रखें और दोबारा फिर इसके बीच में से निडल निकाल के एक स्टिच और बना लें। कोशिश यही रखनी चाहिए कि बीच में बिल्कुल गैप ना बचे, लेकिन फिर भी अगर कभी गलती से आ जाए तो बाद में एक स्टिच और बना के उसे ठीक कर लें।
देखिए ये लीफ तैयार हो गई। अब हम ये डायगोनल वाली लीफ बनाएंगे। सबसे पहले हम इस लीफ से स्टार्ट करेंगे। इसमें ऊपर पॉइंट पे निडल को बाहर निकालेंगे और इस साइड डायगोनल लेते हुए धीरे धीरे नीचे आते जाएंगे और फिर सेंटर में इधर स्ट्रेट बना के और दूसरी लीफ इसी के कंटिन्यूएशन में बनाएंगे तो वो दूसरी साइड डायगोनल आती जाएगी। तो ये एक पेयर बन जाएगा इनका। ऐसे ही हमने ये बाकी चारों लीफ भी दो दो के पेयर में ही बनाई हुई है। इस लीफ में इधर जितना स्ट्रेट पोर्शन है फर्स्ट स्टिच हम केवल उतनी ही लंबी लेंगे। अब ऊपर बिल्कुल फर्स्ट थ्रेड के पास में लाइन पे निडल निकालेंगे और नीचे भी लाइन पे इस थ्रेड से छुलती हुई निडल फिर से नीचे ले जाएंगे। दोनों साइड से लाइन पे बिल्कुल पास पास बनाते चले जाएंगे। नीचे की तरफ से थ्रेड धीरे धीरे सेंटर में आता जाएगा और फिर हम धीरे धीरे सेकंड लीफ पे शिफ्ट हो जाएंगे।
इस लीफ का भी ऊपर जो टॉप का पॉइंट है लास्ट में, वहां तक इसको बना के प्रॉपर शेप देके एंड कर देंगे। देखिए फर्स्ट लीफ जो हमने बनाई थी उसकी जो फर्स्ट स्टिच थी इस लीफ की, वो लास्ट स्टिच है। अब हम ग्रीन लीफ बनाएंगे। ग्रीन लीफ बनाने के लिए सबसे पहले हमें उस लीफ के सेंटर में एक लाइन ड्रॉ करनी है। अब इसमें भी सबसे पहले हम इस लीफ के ऊपर वाले पॉइंट से निडल को बाहर निकालेंगे और थोड़ी दूरी पे सेंटर वाली लाइन पे निडल को नीचे ले जाएंगे। फिर दोबारा ऊपर की तरफ से बिल्कुल थ्रेड के पास से लाइन पे से निडल को बाहर निकालेंगे और फिर सेंटर वाली लाइन पे इस थ्रेड के नीचे यहाँ से निडल को फिर से नीचे ले जाएंगे। इसी तरह इस साइड धीरे धीरे हम बनाते हुए नीचे तक आ जाएंगे। यहाँ हम बिल्कुल सेंटर वाली लाइन पे चलेंगे और इधर लीफ के शेप के साथ साथ चलेंगे। ये देखिए, अब हम दूसरी साइड इस डायरेक्शन में बनाएंगे। बस ये ध्यान रखिएगा कि सेंटर वाली लाइन पे आप बिल्कुल पहले वाले थ्रेड से टच होते हुए ही बनाएं, ऐसा नहीं हो कि बीच में गैप रह जाए।
देखिए ग्रीन लीफ भी तैयार है। ग्रीन लीफ में सेंटर से हाफ करके दोनों डायरेक्शन में आधा आधा बनाने की वजह से इसमें बिल्कुल नेचुरल लुक आ जाता है। और दोस्तों जैसे कि मैं आपको हर बार बताती हूँ कि embroidery में बैक साइड में भी नीटनेस रहनी चाहिए और जब आप इसमें फंदा लगाते हैं उसके बाद इस थ्रेड को इन धागों के बीच में से निकाल लेंगे, उसके बाद काटेंगे। आप डायरेक्ट पास से काट देंगे तो नॉट खुलने का डर रहता है और अगर आप थोड़ा लंबा थ्रेड वैसे ही छोड़ देंगे तो वो इधर उधर उलझ के टूट भी सकता है, या फिर अगर आपका कपड़ा पतला है तो वो फ्रंट साइड में चमकेगा और अच्छा नहीं लगेगा। देखिए दोस्तों, सैटिन स्टिच को हमने तीन अलग अलग तरह से बनाकर एक सुंदर पैटर्न तैयार कर लिया। इसकी डंडियां हमने स्टेम स्टिच से बनाई है और फ्लावर के सेंटर में फ्रेंच not बनाई है। फ्रेंच not मैं आपको पहले सिखा चुकी हूँ। एक सैटिन स्टिच को हमने तीन अलग अलग तरह से बना लिया। देखिए सैटिन स्टिच का एक खूबसूरत पैटर्न तैयार है।
तो देखा दोस्तों आपने कि सैटिन स्टिच की खासियत है कि वो फ्रंट से और बैक से एक सी बनती है, बस बैक साइड में नॉट्स आ जाती हैं। अब हम मिलेंगे नेक्स्ट एपिसोड में एक और embroidery की स्टिच लेके, लेकिन उससे पहले आपको फिर से याद दिला दूं कि आप मेरा ये चैनल सब्सक्राइब करिए, साथ ही बेल के बटन पे भी क्लिक करिए और वीडियोस पसंद आ रही हैं तो उन्हें लाइक और शेयर भी करें, साथ ही Facebook पेज भी लाइक और फॉलो करें। नमस्ते, बाय, लाइक शेयर सब्सक्राइब।